Hello friends, welcome to the class, my name is Sudhi, let's start today's season. देखिए हम लोग Environment Ecology पढ़ रहे थे और हम लोग Pyramids की बात कर रहे थे last वाली क्लास में. आज हम लोग वहीं से अपनी क्लास स्टार्ड करेंगे, Pyramid of Biomass, Pyramid of Energy को समझने की कोसेश करेंगे आज की क्लास में. तो चल यह सुरू करते हैं, अगर आपको History and Culture की क्लास देखनी हैं तो अनकाडमी पर अविशेक स्रिवास्तो सर की क्लासेश हैं, आप अनकाडमी पर अविशेक स्रिवास्तो सर की क्लासेश हैं, बहतरीन कोर्सेश हैं, आप जाएए, उसके अलावा लिंक आपको description में मिल जाए current oriented classes भी आपको अनकाडमी पर मिल जाएंगी सारी क्लासेश, लेकि History एक ऐसा subject है, जिसमें vast knowledge की जरूरत है, और अगर आप फिक नहीं कर पाए कि question कहां से आते हैं, तो बड़ा मुस्किल हो जाएगा, इसलिए अगर आपको जानना है कि question आने की possibility किन topic से जादा है, कि कौन comment है, जहां से question हो सकता है, इस बारी जादा है, उसके लिए जो अभी सर ने current oriented classes start करी है, आप उसको जाके देख सकते हैं, description मैं आपको सारी जानकारी देती जाएगी, आप TT100 करके coupon code भी use कर सकते हैं, ताकि आपको maximum discount अबेल हो सके, unacademy के courses पे, हम जो पढ़ रहे थे, एक बा topic number था, topic number 4 था, इसके बाद topic number 5 जिसमें हम लोग, gas के cycles के बारे में पढ़ना स्टार्ट करेंगे, वो topic हमारा बचेगा, उसके बाद ये pillar हमारा complete हो जाएगा, तो हमने जो अब तलक पढ़ा है, हमने 4 topics पढ़े हैं, जिसमें 4 topic हमारा चल रहा है, कुछ basic चीजें बची हुई उसको complete करके हम इस chapter से फोरसत पा लेंगे, तो देखो, energy flow पढ़ रहे थे, energy flow में हमने बहुत सारी चीजें सीखी, जैसे की energy का transfer कैसे होता है, साथ ही साथ हमने pyramids को देखा, उसके अलावा हमने different different topic labels में बहुत सारी चीजें समझने की कोसिस करी, जैसे की different different topic labels हमने समझा था, यह सब चीजे मैंने आपको बताया था, ecological succession मैंने बढ़ाया था, food chain के बारे में बताया था, food babe के बारे में बताया था, ecological pyramid और हमारा जो पांचवा और last topic बचेगा, nutrition cycle वाला, जो हमारा यह बचा हुआ है, ठीक है, तो इसको complete करेंगे, जैसे इसको complete करेंगे, हमारा topic complete हो ठीक है, अब ecological pyramids में दो topic वचे हैं, इसको complete कर लेते हैं, उसके बाद nutrition cycle को complete करके, हम यह फेलर को खतम कर देंगे, जैसे, ecological pyramid पे थे हम लोग, ecological pyramid में मैंने आपको बता दिया था, ecological pyramid क्या करता है, represent करता है, topic level को, different organism को based करता है on their ecological position, अपने उनकी जो पारिसित की इस्थती होत बताता है कि भाई, कौन सा organism किसी tropic level में कहाँ पर होगा, tropic level मतलब पॉस्तिक्तास्तर, जो मैंने आपको समझाया था कि किस परकार जिठालाल, कार्नियोरस में हो सकता है, और कैसे rabbit जो होगा, हर्वियोरस में, उसका tropical level, जो tropic position होगा, tropics label होगा, या पॉस्तिक्तास्तर ऐक किया था, ओके, चलिग, दो चीजर हमने देखी थी, जो tropic label होता है, बाउसिकताएस्तर जो अस्तर जो होता है, यह unidirectional होता है, widirectional नहीं होता है, कभी घंस जो हे र happiest को दोदिक्तास्त को नहीं खाएगा, हमेंसा चूहा ही घंस खाएगा, खरगोसी घंस घंस घंस, घं इनर्जी डिरेक्शनल होगा, एनर्जी डिक्रीज करती है, नीचे से उपर जाने पर, ठीक है, फट्स ट्रॉफिक लेबल से, जैसे से आप उपर जाएंगे, वैसे वैसे एनर्जी गटती चली जाएगी, ठीक है, यह सब चीजे हमने देखी थी, लास वाली क्लास में, अब हम आपको बताया था कि किस कंडिशन में अपराइट बनेगा, किस कंडिशन में इंवर्टेट बनेगा, एक कि कुछ मैंने बताया था आपको कि जब हम बात करते हैं गरास зад audio ecosystem की या पांड किस्टम की, bulun गास की होती हिकас की ग्रास की, प्लांट्स की, ठीक है इसकी क्या होती है, संख्या सबसे जादा होती है, तो संख्या पिरामिड आप नंबर की बात करें, नंबर कितनी किसकी जादा होती है, जाहिर सी बात है कि जो प्रोडूसर्स होंगे, उनकी संख्या सबसे जादा होती है, चाहे वो फाइटो प्लैंक्टेंस की बात कर लो, चा पिरामिट अफ नंबर सीधा बनता है, उल्टा नहीं बनता है, अप्राइड बनता है, इन्वर्टेड नहीं बनता है, ये बात मैंने आपको बताई थी, नंबर अफ इंडिमेजुगल की संख्या क्या होती है, वो उपर जाने पर घटी है, नीचे आने पर बढ़ती है, उसके बाद मैंने आपको बताया था कि, अगर ट्री एको सिस्टम की बात करो, अगर कोई ट्री है, ट्री एको सिस्टम की, क्योंकि ट्री पे बहुत सारे बर्ड्स होते हैं, उन बर्ड को खाने के लिए बहुत सारा पैरासाइड्स होते हैं, ये सब चीज़े होती हैं, तो अ तिखकर 10 Lakh Parasites पर एक करोण Hyper Parasides हैं इस पकार अगर हम उपर से नीचे आते हैं तो नमबर क्या होता है? घटता है यानिकि inverted बनना चाहिए इसका Pyramid और अगर नीचे से उपर जाएं तो संख्या बढ़ेगा यानिकि inverted बनेगा Pyramid फेकर उल्टा बनेगा Pyramid उपर सबस्यादा होगा मात्रा में जो भी और नीचे जो और अगनिजम होगा उसकी संख्या कम होगी बाकि स्पिंडल सेप की बात करी थी हमने लास्ट टाइम में कि स्पिंडल सेप क्या चीज होता है I hope कि यह सब चीजें आपको समझ में आई होंगी अब जो है अब मूग करते है हम लोग अपने नेक्स टापिक पर जिसका नाम है पिरामिड आफ भायो मास पिरामिड अफ। कोसिस करते हैं. श्लाइड आपके सामने हैं जब अब पढ़िये इक बार ही किया कहना चाह रहा हूँ और समझने की कोसिस के रिए खुद से कि इस पिरामिड आप बायो मास का क्या मतलब है इस image को समझी और बताये कि पिरामिड आप बायो मास का ने क्या मतलब है biomass mass मतलब draman mass मतलब weight mass मतलब weight और bio मतलब jabic living जब किसी living being के भार की बात की जाती है उसकी वजन कितनी है वजन के हिसाब से अगर pyramid बनाया जाए तो pyramid कैसा बनेगा ये pyramid of bio mass बताने के कोशिस करता है pyramid of bio mass क्या बताने के कोशिस करता है पिरामिड of bio mass बताने के कोशिस करता है कि कि किसी jabic या living organism की हम waiting करें weight करें उसका कि वजन उसके नपतुलाई करें कि कितना है तो जो जैसा बायो मास बनेगा वो पिरामिड आप बायो मास बताएगा उसको यहाँ पर देखो एक लिखा है determined by collecting यहाँ पर एक मिनट determined by, पिरामिड आप बायो मास is determined by collecting of all organism occupying east tropic label separately, हर एक tropic label को जो separately occupy करके रहता है, उसको measure करने उसको determine करने के लिए उसके dry weight को लिया जाता है, उसके सुख सुख भार को मापा जाता है और इससे बनता है आपका पिरामिड आप बायो मास, for example, जिसे यहाँ पर देखो अगर मैं कहूँ कि एक बनाईए, एक food chain बनाईए, food chain तो समझने में दिक्कत है नहीं food chain बनाईए ऐसा कि कोई plant खाता हो, ठीक है, plant खाता हो plant को खाने वाला suppose करो कि कोई आ गया, मान लो कि rabbit rabbit खा गया, rabbit आ गया, rabbit को खाया कोई लोमडी लोमडी को खाया कोई इस सेर, ठीक, तो पिरामिटा biomass कहता है कि जो यह plant है ना, plant यह नहीं suppose करो कि आम का पेड़ है, आम के पेड़ का भार सबसे ज़्यादा होगा इस एक जो हे biomass मैं अब अब सिरफ एक और्गनिजम की बात नहीं करभा नहीं संख्या के मामने, किस की संख्या जादा है, लोमडी की, सेर से लोमडी की संख्या जादा है नहीं संख्या जादा है, तो अगर सारी लोमडी को इकठ्ठा करके रख लिया जाए और उसकी वेट किया जाए, उसका तौलाई किया जाए, और सारे सेरों को इकठ्ठा करके तौला प्लांट का वेट सबसे ज़्यादा आपको मिलेगा अपर जो कंजूमर्स हैं उनकी तुलना में ज़्यादा मिलेगा हमेशा और खासकर कहां पर इको सिस्टम अस्थल ये अस्थल पे क्या है अस्थल पे हैं प्लांट पेड़ पौधे पेड़ पौधे का अगर बायो मास निकाला जाएगा तो फॉर एस एक्जामपल के तौर पर ले लेते हैं तो तकरीबन 1000 किलो आएगा और हर भी और जितने भी साकाहरी पसू है अगर उनकी वेट किया जाएगा तो अकरीबन 100 किलो ग्राम आएगा जैसे यह 1000 तो यह 100 किलो ग्राम ऐसे ही प्राइमरी कॉर्नियोरस के अगर बात करें तो प्राइमरी कॉर्नियोरस का अगर वेट करेंगे तो यह 10 किलो ग्राम आएगा और टॉप कॉर्नियोरस के बात करेंगे तो इनका ड्राइवेट आए पिरामिड आप बायो मास को याद रखने का अच्छा तरीका इस इमेज को याद रखिए इस इमेज में जिठ하लाल चेहता है, बापु जी ये मसीन छूट बोल रहे है क्यों छूट बोल रही है, क्योंकि जिठालालका ये वजन जादा बता रहे है वजन की बात करी जाती है पिरामिड आप बायो मास और जेठाल कहां पे रहता है करिस्टेरियल एकोसिस्टम में अस्थल पे रहता है अस्थल पे रहने के कारण से हमेशा अस्थल पे रहता है तो इसका जो पिरामिड होगा थलिये पिरामिट हमेसा सीधा बनेगा, तो ऐसा याद कर लो कि जेठालाल का जो पिरामिट होगा, वो बायो मास का पिरामिट हमेसा सीधा बनेगा, ऐसा करके याद रख लो तो याद रह जाएगा कि जेठालाल का जो बायो मास का पिरामिट बुगा, वो सीधा बनेगा, अप और भूह को से लात करो PIRAMID OF NUMBER में अब को प्रकार करना है कि अगर Eosystem थे system वही हैशा फी ओल्टा बनेगा या SPINDAL disciple सीधा नहीं बन सकता है लेकिन अभी वही पे हम बात करनें कि Grassland ecosystem घासष exca求 system या Pond ecosystem जो भी है उसकी बात कर लें तो उसका पिरामिड आफ नंबर का जो पिरामिड होगा वो सीधा बनेगा और इसी प्रकार पिरामिड आफ बायो मास का सीधा बनेगा कहने का मतलब इतना से है I hope कि अब इससे ज़्यादा आपको कोई दिक्कत नहीं हो रही हो कि आपको चीज़ें समझ में आई होंगी हिंदे में सेम चीज़े लिखी हुई है सूखे वजन को मापने के लिए पिरामिड आफ बायो मास का यूज़ किया जाता है अब पिरामिड आफ बायो मास इन्वर्टेट भी बनता है पिरामिड आफ बायो मास इन्वर्टेट भी बनता है फिरामिडा बायोमास वो बनेगा आपका इनवर्टेड या उल्टा. सोचिए. क्या आपने सोच लिया हूँ है? सिंपल सा जवाब है इसका. पिरामिड आफ एककोईर्टिक एकोसिस्टम. समुद्री पारितंत्र का जो पिरामिड बनेगा, वो पिरामिड बनेगा हमेशा इनवर्टेड उल्टा. देखो एक बात बताओं मैं आपको कि जब भी, जब भी कोई प्रोड्यूसर्स होते हैं, कोई प्रोड्यूसर्स होते हैं, नॉर्मल कंडिशन में, अगर हम टेरिस्टेरियल एकोसिस्टम की बात करें, तो टेरिस्टेरियल एकोसिस्टम में क्या होता है कि जो प्रोड्यूस होते हैं, consumers से हमेशा 90% ज्यादा होता है हर एक ट्रॉपिक लेवल, producers का weight ज्यादा होता है, ऐसे कह सकते हो, 90% को छोड़ो भूल जाओ, producers का weight ज्यादा होता है consumers से, यानि consumers का weight कम होगा, ठीक है, तो ये terrysterial ecosystem की बाद है, asthali ecosystem की बाद है, और मैं बताओं, कि 90% उर्जा, या 90% biomass उर्जा छोड़ीए, biomass जो है, वो कम हो जाता है अगले ट्रॉपिक लेवल में, जैसे मान लो कि, प्लांट से biomass अगले में जा रहा है, अगले ट्रॉपिक लेवल में जा रहा है, तो जितना इसमें था, उसका 90% घड़ जाएगा, जैसे यहाँ पे 1000 था, यहाँ पे 100 kg हो जाएगा, तो 90% अगले ट्रॉपिक लेवल में जैसे ही ट्राइव बायो मास ट्रांसफर होगा, तो उसका 90% घड़ जाएगा, इसी प्रकार, अगले ट्रॉपिक लेवल में यह कहने का मतलब है, हमेशा प्रोड्यूसर से कंज्यूमर्स में जब भी यह बायो मास का ट्रांसफर होगा, तो 90% कम ट्रांसफर होगा, तो 10% ही ट्रांसफर होगा, ऐसा कह सकते हूँ, सेम कहानी जैसे उर्जा के साथ, ठीक, तो ऐसा कह सकते हो कि 90% आप बायो मास एट लॉस्ट एट इस ट्रॉपिक लेबल, हार एक ट्रॉपिक लेबल पर तकरीवन 90% तर बायो मास का लॉस हो जाता है, ठीक है, ऐसा इसलिए होता है, अब सवाल हो सकता है कि भाई ऐसा क्यों ह हो जाता है, क्यों नहीं हम पूरा सेर खाते हैं और पूरा बकरी खाते हैं और पूरा बकरी का पूरा बायो मास हमारे पास क्यों नहीं आ जाता है, ऐसा इसलिए होता है, कि मोस्ट आप दा बायो मास किसे मानलो की बकरी है, तो बकरी का सारा पार्ट आप नहीं खाते हो, कु मुर्गा है या बक्री है उसको अगर कोई खा रहा है तो जाहर से बात है कि उसका पर वगएरा या जो पंखुडी वगएरा उसको तो नहीं खाएंगे उसको तो हटा देंगे उसको कौन खाएगा उसको डिकंपोज करेंगे तो साभी चीजे नहीं खा जाते एक तो उसके कार कि और चीजों के लिए कंजियों हो जाते हैं, इनर्जी स्टोरेशन में बहुत सारा बायोमास निकल जाता है। कुछ Metabolic Activity के कारण से कुछ बायोमास बाहर हो जाता है। इन सब के चलते पूरा का पूरा बायोमास ट्रांसफर नहीं होता है एक पीडी से दूसरे पीडी में एक ट्रॉपिक लेबल से दूसरे ट्रॉपिक लेबल में ये पोसर रस्ता से दूसरे पोसर रस्ता में इस परकार ट्रांसफर नहीं होता है। अब लॉटके आते हैं एक्क्वरस्राः एक्क क्या चीज़ है। एक्क्वरस्राइक प्राइर्ट्विस्ट्म में काशीज़ tricksама जचीज़ के तौर पर। एक्क्यम्दे एक्क्वरस्राइस्टम में क्या होता है। हमीढ़ा आगएक्वέλव‌ मचली होती है चोटी-चोटी मचली, चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी- ठीक, हम फिस कहा दे, अब ये छोटी छोटी फिस है, छोटी छोटी फिस को कौन खाएगा, बड़ी फिस कहाएगी, इस फिस को कौन खाएगा, वैल मचली खा लेगी, और बड़ी, ठीक है, और बड़ी मान लो, इतने बड़ी फिस, वैल मचली, तो कहानी ऐसे है, कि जब एक् पूरे CORneaurus मचलिएओं का बहार अगर पूरे corneaurus मचलिएओं को उठाके कठ्iqu लें और उसका बहार देखैं और छोटे-छोटे phytoplankton's या dew plankton's की बात करें तो जो aquatic ecosystem के primary producers होते हैं उनका बचन जो aquatic ecosystem के बड़े animals होते हैं उनकी तुलना में बहुत कम होता है इसी में से देखिए आप, यहां पर आप देखेंगे तो 400 gpr m2 इनका बायो मास है और उससे उपर जो इनको खाएंगे उनका बायो मास इनसे ज़्यादा होता है और कार्णी और जो और बड़े बड़े होते हैं, वेल मचलियां टाइप की होती उनका जो बायो मास होता है 12 gpr m2 है, तो आप सूचो कि सबसे ज़्यादा वेट किसका है सबसे ज़्यादा वेट इसका है और सबसे कम वेट किसका है, सबसे कम वेट इसका है तो पिरामिड आप बायो मास कैसे बनता है, पिरामिड आप बायो मास हमेशा aquatic ecosystem में उल्टा बनता है I hope कितनी बात clear हो गई होगी मुझे नहीं लगता है कि इतना समझने में आपको दिक्कत है अगर दिक्कत है तो मुझे comment section में फटाफट बताईए ठीक है नहीं समझ मैं है तो एक और image बनाएं कहो तो एक और image बनाते हैं हम समझने की कोसिस करते हैं weight pyramid of aquatic ecosystem ऐसे बनेगा मेरे हिसाब से मैंने ऐसा बताया नीचे होंगे phytoplankton phytoplankton के बारे मैंने आपको पताया है जो की primary producers होते हैं जो की chemo synthesis process से क्या करते हैं अपनी उर्जा बनाते हैं hydrogen sulfide के मदद से thermal bent के बारे मैंने आपको पढ़ाया था thermal bent क्या चीज होता है पहले के classes मैंने पढ़ाया हुआ है आप जा के देख सकते हैं वीडियो अब phytoplankton को कौन खाएगा कौन खाएगा होता ही abbyfish उसके इनको कौन खाएगा इनको खाएगे corny, porous और इनको कौन खाएगा sark, whale misli and sark sark का वेट ज़्यादा होता है phytoplankton का कम होता है pyramida biomass ये बताता है संख्या हो सकता, number हो सकता है कि phytoplankton का ज़्यादा हो लेकिन वेट अगर किया जाएगा तो वेट के मामले में इनका वजन के मामले में biomass के मामले में हमेशा well ज़्यादा होगी phytoplankton से पीनड वाला दिमाग मत लगा दिजेगा कि पीनड वाला दिमाग लगा के इसको काट दे ठीक ठीक है चलो अब आते हैं पिरामिड अफ एनर्जी की बात करते हैं लिंडर मैंस लॉग की बात करते हैं पिरामिड अफ एनर्जी की बात की बात करता है इसको समझ लेते हैं पिरामिड अफ एनर्जी क्या चीज है रिपर्जेंट करता है अमाउंट आफ एनर्जी एट इस ट्रॉपिक लेवल एन लॉस आफ एनर्जी एट ट्रांसफर तो एनधर ट्रॉपिक लेवल एक पूसड अस्तर से दूसरे पूसड अस्तर में उर्जा के ट्रांसफर को दर्साने का काम करता है आपका पिरामिड आफ एनर्जी, एक पोसर अरस्तर से, दूसरे पोसर अरस्तर में उर्जा को ट्रांसफर करने का काम कौन करता है, बताने एक ट्रांसफर को बताने का काम कौन करता है, पिरामिड आफ एनर्जी, समाल की बात ह कि पिरामिड आफ एनर्जी जो है वो हमेशा सीधा बनता है हमेशा चाहे वो एकोर्टिक एकोसिस्टम हो चाहे वो चाहे इस्टेरियल एकोसिस्टम हो यह अस्थली एकोसिस्टम हो कोई भी एकोसिस्टम हो पिरामिड आफ एनर्जी हमेशा सीधा बनेगा हमेशा अपराइट बनेगा यह तेड़ा मेड़ा या उल्टा सिधा नहीं बनता है सिर्फ सिधा बनता है एक रूल है जो मैंने आपको बताया यहाँ पर लिखा था लिंडस्मेन रूल इक वरिफर से मैं लिख देता हूँ L-I-N-D-E L-I-N-D-E-M-E-N लिंडस्मेन यह रूल कहता है कि एक पोसड अस्तर से दूसरे पोसड अस्तर में उर्जा का ट्रांसफर सिर्फ 10% ही होगा उर्जा का ट्रांसफर Only 10% of energy is transferable from lower to higher traffic level Only 10% of energy is transferable from lower to higher Tropic level यानि कि 10% उर्जा का ही transfer होता है lower से higher tropic level में यह L-I-N-D-E-M-E-N rule कहता है कि भाईया अगर 100% उर्जा या मान लो 1000 किलो कैलोरी उर्जा किसी ग्रास में है किसी घास में इतनी उर्जा इस्टोर्ड है इसी घास में अगर 1000 किलो कैलोरी उर्जा इस्टोर है जब इस घास को कोई खाएगा तो उसका 10% उर्जा ही उसमें transfer होगा जैसे कि इस घास को अगर एक ग्रास ओपर खाता है तो टिड़े में जहां इसमें 1000 किलो कैलोरी थी तो उसका 1000 किलो कैलोरी थी तो उसका 1000 किलो कैलोरी ही इसको उर्जा प्राप्त होगी अब इस ग्रासों पर को जो खाएगा, जितना उर्जा इसको मिला, उसका 10% इसको मिलेगा, यानि कि 100 kg कैलोरी, फ्रॉग को, मेंधक को, मेंधक के बारे में एक बात बदाओं, मेंधक एक इंडिकेटर इस्पेसीज है, जब मैं आपको इस्पेसीज के बारे में पढ़ा रहा ह कि इंडिकेटर इस्पेसीज क्या होती है, अंब्रेला इस्पेसीज क्या होती है, फाउंडेशन इस्पेसीज क्या होती है, उसी में आपको पता चलेगा कि इंडिकेटर इस्पेसीज कोई चीज होती है, मेंधक एक इंडिकेटर इस्पेसीज है, आप मेंसे किसी को पता है क me know in comment section कि what is, जो frog है, वो frog indicator है किस चीज़ का? या what is the indicator species of water? ऐसा कह सकते हैं, अब तुम्हें जबाब मिली गया, कि पानी का indicator या जलस्तर का indicator species कौन है? आपको बताऊं कि जलस्तर का indicator species जो है, वो है frog, मतलब मेढग, मेढग जलस्तर का indicator species है, बहुत बड़ी बात है, अगर आपको कोई instrument ना दिया जाए, आपको ऐसे ही छोड़ दिया जाए, आप जाएए, आपको कोई आपको एक अधिकारी बनाया जा रहा है, प्रिसासनी का अधिकारी, आपको पता करना है कि आप जाके किसी महले में जाए, और पता कीजी कि क्या वहाँ पर पानी का अस्तर है अच्छा की नहीं है, तो आपको कोई इंस्ट्रूमेंट ना दिया जाए, आपको बस इतना करना है, जाना है उस एरिया में और पता करना है कि यहाँ पर मेंधक कितना है, अगर मेढग के संख्या बहुत अच्छी है तो वहाँ पर जलस्तर ठीक होगा अगर मेढग के संख्या वहाँ पर कम है तो वहाँ पर जलस्तर ठीक नहीं होगा चुकि ऐसा क्यों होता है सवाल है कि भाई ऐसा क्यों होता है मेढग क्यों होने से जलस्तर होना मेधक का जो reproduction होता है, जो numb region होता है, जो moist region होता है, जो हलका दलली छेतर होता है, वही पर मेधक अपना reproduction करते हैं, प्रजनन करते हैं और उनके संख्या वढ़ती है ऐसा कोई छेतर जहाँ पर पानी की मात्रा कम है वहाँ पर मेढक सस्टेन नहीं कर पाएंगे उनके अंडे सस्टेन नहीं कर पाएंगे अंडे मर जाएंगे और मेढक के संख्या घड जाएगी और हम पता सकते हैं कि उस जगहाँ पर पानी की मात्रा कम है तो कहने का मतलब है, यह समय पढ़ेंगे, इंडिकेटर स्पिसीज में पढ़ेंगे, इस सारा चीज पढ़ने वाले हैं, कहने का मतलब यह है कि फ्रॉग जो है एक इंडिकेटर स्पिसीज है, वाटर का, इसी परकार हो बहुत सारे इंडिकेटर स्पिसीज हैं, जैसे कि आप ले सकते हैं, इसका क्या नाम है, कववा का, गिद्ध का, ये सब चूहे का, ये सब इंडिकेटर जैसे चूहा, वेस्ट का इंडिकेटर स्पसीज है, इस इस बात करेंगे, टॉपिक से हट जाएंगे, अगर इस पर बहुत डेटेल मचर्चा करने लगे तो, अब आस इतनी सी इस बात है, मैं बता रहा था, उर्जा ट्रांसफर, ग्रास ओपर फ्रॉग, फ्रॉग को मिला 100 किलो कैलोरी, मैं ने आप आपको बताया, इस मेंढ़क को कोई खाएगा, सब्सक्रों कि ये सांप खा लिया, सांप को मिलेगा 10 किलो कैलोरी, और सांप को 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 खा ले, कोई बा ज़ादा उर्जा है, ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि पिरामिड आफ एनर्जी बताता है कि यवल 10% ऑफ एनर्जी स्ट्राइबल, क्यों 10% उर्जा ही एक पोसराइस्टर से दूसरे पोसराइस्टर में ट्रांसफर हो सकती है, ठीक है, लिन्समैन रूल कहता है कि भाई, कि येवल 10% उर जाही ट्रांसफर होगी, तो चब आप 10% उर जाही आपको ट्रांसफर होगी तो obviously आपको कोसिस करनी चाहिए कि आपको vegetarian खाना चाहिए vegetarian खाने के बहुत सारे फाइदे है फाइदा तो ये है कि biomagnification जब मैं concept आपको पढ़ाऊंगा जयो आवर्धन तो जैसे एक मचली होती है तो बहुत सारी चीजों को खाती रहती है बहुत सारे pollutant, जैसे बहुत सारा industrial waste है, वो भी जाता है बहुत सारी चीजे जाती है पानी में, डे-टू-डे का vegetarian खाना चाहिए vegetarian खाने से आपका body ज़्यादा दिन तक सस्टेन करता है आप में glow रहता है और आपको ज़्यादा उर्जा मैसोस होती है comparison non-bege खाने से लोगों में ये myth बना हुआ है कि non-bege खाने से ज़्यादा उर्जा और ज़्यादा करते हैं वेज खाएं और कुश लोग तो vegan हो जाते है vegan diet vegan का मतलब क्या है vegan का मतलब है कि veg तो खाएंगे ही खाएंगे साथ ही में milk या milk से बना हुआ कोई product ये भी नहीं खाएंगे कहने का मतलब है कि milk और milk से बना हुआ कोई भी product जैसे कि आप पनीर ले लेजिए, आप दही ले लेजिए, ये सब चीज भी नहीं खाएंगे, जो लोग वीगन होते हैं, प्योर वेजटेरियन हो जाते हैं लोग, कोई रिलीजियस रीजन नहीं होता है, बस सिरफ और सिरफ एनर्जी के लिए, तो पिरामिड आफ एनर्जी जो बात ब नुट्रिशन साइकल, जो कि हमारे, जो हमने अपना वो देखा था, क्या नाम है, इंडेक्स, इंडेक्स में हमारा ये जो पांचवा टॉपिक है, ये देखिए, पांचवा टॉपिक, पांचवा टॉपिक, पायो गैस, बायो जियो केमिकल साइकलिंग एन नुट्रिशन सा पूरा nutrition cycle और पूरा gas cycle समझने के लिए, carbon, nitrogen, sulfur, यह सब बहुत important gases है, कैसे काम करती है, इसका क्या रोल है, अगर रुख जाए cycle, atmospheric concentration कैसे बिगड़ जाता है, atmospheric concentration, अगर यह normal gas cycle है, किसी भी तरीके से औरुध हो जाए, यह किसी भी तरीके से कोई gas है, समाल जो carbon dioxide system बहुत बढ़ रहा है, अगर वो बढ़ जाता है, तो उसका environment पे क्या impact पड़ेगा, humanity पे क्या impact पड़ेगा, क्या मानोजीवन संभव है इसके बिना, इन सब चीजों पर चर्चा करेंगे हम लोग, जब हम इस pillar number 5 की बात कर रहे हू I hope कि आज की बात आपको clear हो गई होगी, इतना चीज तो मुझे नहीं लगता है कि आपको समझने में कोई दिक्कत है, ecological succession क्या चीज होता है, पारिषित के अनुक्रमडिया, ecological succession, पढ़ा दिया मैंने समझा दिया क्या चीज होता है, primary succession, secondary succession क्या होता है, चीजे हमने समझ दी, food chain के बारे में detail से समझा, food babe क्या होता है, ecological pyramids के बारे में जितना मुझे फिलहाल बताना था, वो मैंने आपको बता दिया, ठीक, अब अगर आपको लगता है कोई सवाल है तो पूछ सकते हैं, comment सकते हैं, बताइए, जब मैं ये वीडियो अपलोड कर रहा होंगा, उस वक्त मैं लाइब होंगा, ठीक, जो सवाल आप पूछ रहे हैं, मैं इसका जवाब या तो मैं नोट करके रखूँगा, अगले सेग्मेंट में दूँगा, या तो हाथ हो आथ वहीं पर जवाब दे दूँगा, जिस लाइब का फंक्सेन अभी ओपन नहीं होता है, स्टार्टिंग में, उस दिर में लाइब भी जाया जाएगा, इनिसली अभी फिलाल के लिए हम प्रीमियर करवाएंगे वीडियो, प्रीमियर में जो भी चीज़े आएंगी आप उसको, जो भी कॉमेंट है आपका, जो भी आ इसे चीज़े पढ़ी हमने, यह सब चीज़ हमने पढ़ लिए थी, क्या है, फोट चेन दो परकार के होते, ग्रेजिंग फोट चन और डेट्रियुक्त चन क्या चीज़े समझा दिया था, ठीक है, फोट वेब के बारे में समझा था, और कैसे फोट वेब अगर प्रभावि प्रेडेशन, कैनाबिलिजम और कम्पेटीशन क्या चीज़ होती है यह चीज़ हमने बहुत अच्छे तरीके से समझी थी फिर मैंने आपको बताया था कि यह जो मदुमक्खी होती है कि कैसे एक म्यूचिलिजम का एक्जामपल है कैसे फ्लार्स को मदुमक्खी से और मदुमक्खी को फ्लार से फायदा है यह चीज़े हमने समझी थी क्या होता है कि इस प्रिकार जिठालाल का पोडिशन कहा होगा यह आप समझाा सकते हैं आपकी कौन सा पोडिशन में यह बताऊ मेरी पोडिशन कहां पर हो सकता है, possibility क्या है ये कहां पर रहें फिर मैंने आपको इसके कुछ बिसेश्था है यूनि डिरेक्षनल और अर्नेरजी डिक्रीज होगा इसको मैंने बताया आपको फिर हमने चर्चा के पिरामिड आफ नंबर क्या चीज होता है और पिरामिड आफ बायो मास क्या होता है ये बताया कि पिरामिड आफ नंबर जो घास एको सिस्टम होता है ग्रास एको सिस्टम होता है और पांड एको सिस्टम होता है उसका पिरामिड आफ नंबर सीधा बनता है फिर मैंने आपको बताया पिरामिडा भायोमास मैंने कहा कि जो टरिस्टरियल एकोस्टेम है उसका पिरामिडा भायोमास सीधा बनता है और जो inverted बनता है वो aquatic ecosystem का बनता है समुद्रिय परितंत्र का जो pyramida of biomass है वो उल्टा बनता है फिर मैंने बताया आपको pyramid of energy pyramid of energy है मैंने बताया कि हमेशा सीधा ही बनता है इसका उल्टा होना का कोई concept नहीं है और हमेशा एक ट्रॉपिक लेबल से दूसरे ट्रॉपिक लेबल में उर्जा का ट्रांसफर सिरफ 10% ही होता है ये कहते हैं लिंसमैन फूर्ट ये चीज़े हमने आस तलक समझ ली है अब जो next topic आएगा हमारा वो topic है gases, gases cycles उसको पढ़ेंगे हम लोग next topic में thank you so much for watching देखिए अपने दोस्तों के साथ share करते रहिए comment करते रहिए, बदाते रहिए reply करते रहिए कि क्या चीज़ें आपको ठीक लग रही है क्या इस forces को continue करना चाहिए नहीं करना चाहिए अगर आपको लगता है कि चीज़ें ठीक है क्योंकि देखो, it's all about motivation अगर आप लगता है कि इस forces आपको help करती है और हमें भी motivation से ही होता है चीज़ें करने के लिए आप बस और बस क्या कर सकते हैं भी अपने दोस्तों के साथ share कर सकते हैं लाइक करिए, कॉमेंट करके बताईए कि यहाँ चीज़े ठीक लग रही है कि नहीं ठीक लग रही है हाथ पाउं चलाईए उससे भी थोड़ा motivation होता है जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि आपको अगर history and culture की class देखनी है आना अकाडमी पर आपको description में सारी जानकारी दे दी जाएगी फेर सारे courses चल रहे हैं आपके लिए main sans writing, practice, free team जो practice set है वो सब चेज़ चल रहे है उसके नावा TT100 करके coupon code भी आप यूज कर सकते हैं ताकि आपको maximum discount अबेल हो सके आना अकाडमी के courses थे Thank you so much for watching Have a nice day